यदि आप लोग math पढ़ते हैं और math में यदि algebra यदि आपको पढ़ना है और इन सारे सूत्र को नहीं जानते हैं तो आप लोग इन सारे सूत्र को जरूर जान लेता, क्योंकि algebra में इन सारे सूत्र का हम लोग उपयोग करके ही algebra को बनाते हैं। इसमें टोटल दस सूत्र जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, उन्हें आप लोग जरूर देखें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इन दसों सूत्र को हम लोग बारीकी से देखते हैं। तो सबसे पहला सूत्र है, जैसा कि आप लोग भी जानते होंगे, ये सूत्र बचपन से ही हमको सिखाया जाता है, यानी याद करवाया जाता है। वो सूत्र क्या है, तो वो है ए प्लस बी का होल स्क्वायर। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर होता है A square plus two A B plus B square. A plus B का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus two A B plus B square. बहुत लोग इसी को ऐसे भी लिखते हैं, A square plus B square plus two A B. बात सेम ही है, बात एक ही है, खाली बस टू ए बी को कोई लोग पहले लिखते हैं, कोई बाद में लिख देते हैं। उसी प्रकार ए माइनस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, तो उसका हो जाएगा A square plus B square minus two A B. हमने इस तरह लिख दिया। अगर कोई लोग इस तरह लिखना चाहते हैं तो वो क्या लिखेंगे, A square minus two A B plus B square, ये होंगे। अब देखिए A plus B plus C का होल स्क्वायर क्या होता है, तो उसका हो जाता है A square plus B square plus C square plus two A B plus two B C plus two C A. एक बात और जान लीजिए, यदि आप लोगों को इस तरह नहीं लिखना है तो यहाँ से दो कॉमन लेकर A B plus B C plus C A भी लिख सकते हैं, यानी ए प्लस बी प्लस सी का whole square A square plus B square plus C square plus two into A B plus B C plus C A भी लिख सकते हैं। आइए अब हम लोग जानते हैं ए प्लस बी का होल क्यू क्या होता है। तो ए प्लस बी का होल क्यू होता है A cube plus B cube plus three A square B plus three A B square. दरअसल ये formula जो बना है इस formula से बना है, वो है A cube plus B cube plus three A B into A plus B. इसी को गुना किया गया तब ये formula बना है, यानी इसका दो formula है, ये भी है ये भी, आप दोनों याद रख लें। आगे है ए माइनस बी का होल क्यू, तो इसका होता है A cube minus B cube minus three A square B plus three A B square. और इसका मेन formula कौन है, तो वो है A cube minus B cube minus three A B into A minus B, ये है।
तो दोनों को याद रखें आप, ये भी याद रखें और ये भी याद रखें। नेक्स्ट फार्मूला है A cube plus B cube. A cube plus B cube का फार्मूला होता है A plus B into A square minus A B plus B square. A cube plus B cube का सूत्र क्या होता है, A plus B into A square minus A B plus B square. अब है A cube minus B cube, A cube minus B cube का सूत्र होता है A minus B into A square plus A B plus B square. ध्यान से यहाँ लिखिएगा क्योंकि A cube plus B cube और A cube minus B cube का फॉर्मूला सेम होता है, बशर्ते यहाँ पर अगर प्लस है तो प्लस वाला होता है, माइनस है तो माइनस वाला यहाँ होता है। यहाँ माइनस तो यहाँ प्लस और यहाँ प्लस तो यहाँ माइनस होता है। और हम लोग फॉर्मूला कुछ देख लेते हैं। तो अगला फॉर्मूला है x plus A into x plus B. तो ये फॉर्मूला इसको हम लोग लिख सकते हैं x square plus A plus B into x plus A B, ये हो गया। अब नेक्स्ट फॉर्मूला कहता है A cube plus B cube plus C cube minus three A B C का फॉर्मूला क्या होगा, इसका हो जाएगा A plus B plus C into A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A. इसका और भी फार्मूला होता है, हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कभी जानेंगे कि इसके और भी फार्मूला होता है। अब हम लोग एक और दसवें फार्मूला है उन्हें हम लोग जान लेते हैं। तो A square minus B square इसका सूत्र हो जाएगा A plus B into A minus B. इस तरह आपने क्या देखा कि हम लोग कुछ ही समय में हम लोग दस फार्मूला को देख लिए जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट है। यदि आप लोगों को यह फार्मूला नहीं याद रहता है तो आपसे ये कोई भी क्वेश्चन जल्दी नहीं बनेगा, इसलिए आप लोग इन दसों फार्मूला को ज़रूर याद करें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों, धन्यवाद।